दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन आप सभी वैक्सीनेटर एवं सहायक भाइयों का यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग में। दोस्तों मैं हूं अंकुर तिवारी, अमेठी उत्तर प्रदेश से, और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग। मैं लगातार वैक्सीनेटर एवं सहायकों के बारे में, उनके समस्याओं के बारे में सभी को सोशल नेटवर्क के माध्यम से अवगत कराना कराता रहता हूं और उन पे जो भी अत्याचार, जो भी समस्याएं जो भी होती हैं, उनको मैं लगातार अपने यूट्यूब चैनल से दिखाता रहता हूं। आप सभी ने भी देखा होगा, बहुत सारे लोग हमें जानते हैं और जो नहीं जानते हैं उनको मैं एक बार फिर बताना चाहूँगा कि मैं हूं Ankur Tiwari YouTube channel Amethi blog से और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग। दोस्तों एक समस्या बहुत ही ज़्यादा जटिल है वैक्सीनेटर एवं सहायक भाइयों के साथ कि आपने देखा होगा कि आप देख रहे हैं कि जो भी <clears throat> सरकार ने कहा है कि दो गज कोरोना में जो है दो गज की दूरी पर एक दूसरे से रहें, लेकिन आप देख सकते हैं पिक में कि जब गाय को अब इसमें लगाया जा रहा है और <clears throat> year tagging जब लगाया जाएगा तो आप देख सकते हैं कि क्या इसमें दो गज की दूरी संभव हो पाएगी, एक दूसरे से नहीं हो पाएगी। और देख सकते हैं कि इसमें जो है वैक्सीनेटरों के पास मास्क वगैरह भी नहीं है, आप पिक में देख सकते हैं लगातार। और आप सब में भी बहुत ऐसे लोग होंगे जो विदाउट मास्क और ऐसे ही वर्क कर रहे हैं, सरकार की तरफ से उनको कुछ भी नहीं मिला है। तो मैं जितने भी <clears throat> अधिकारीगण हैं, अगर हमारा वीडियो देखते हैं वो, तो उनसे कहना चाहूँगा कि इन वैक्सीनेटर और सहायक भाइयों को मास्क वगैरह तो वितरित कर दिया जाए, जिससे जो है ये <clears throat> सुरक्षित रह सकें। मास्क हो गया, सैनिटाइजर हो गया, हर जगहों पर ये लोग निकल रहे हैं, एक दूसरे के घर में जा रहे हैं और कहीं ना कहीं खामखा अगर इनको किसी एक को भी अगर मान लीजिए कोरोना के चपेट में कोई आ गया, यहाँ तक कि आप देख सकते हैं कि कोरोना तो बड़े बड़े नेता अभिनेताओं को हो रहा है, तो अगर इनको किसी भी बेचारे को अगर आ गया तो सबसे पहले तो कोई मेडिकल की इनको सुविधा उपलब्ध नहीं है, कुछ भी मिलना नहीं है अगर इनको कुछ हो जाता है तो, जैसा कि ये लिखा पड़ा ही है। और अगर मान लीजिए इनको कुछ सेफ्टी ही नहीं दी जा रही है, अगर इनको कुछ हो गया, चार जगहों पर ये लोग जाते हैं, दस लोगों से मिलते हैं और इनको हो गया या किसी कोरोना वाले इंसान के चपेट में आ गए तो ये तो बीमार हो ही जाएंगे और पूरी इनकी फैमिली जो है एक हिसाब से समझ लीजिए कि खतरे में आ जाएगी। तो मैं जितने भी अधिकारीगण अगर इस बात को देखते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को देखते हैं, तो मैं उनसे विनम्र निवेदन करता हूं कि आप इन भाइयों के लिए कुछ सोचिए और जो इस महामारी के दौर में इतना लगन से कार्य कर रहे हैं उनके लिए कुछ सोचिए, उनके सैलरी का और उनके स्वास्थ्य का और उनके विकास का जो है मुद्दा भी ध्यान में दिया जाए और तभी ये लोग कंटिन्यू कार्य कर सकेंगे और इनको भी कोरोना <clears throat> योद्धा घोषित किया जाए, क्योंकि जिस हिसाब से चाहे हमारे सफाई कर्मचारी हो गए या फिर और भी डिपार्टमेंट के जो भी अधिकार मतलब कि छोटे लेवल के कार्य करने वाले हैं, और उसी तरीके से हमारे वैक्सीनेटर और सहायक भाई भी हैं जो निरंतर कार्य में बने हुए हैं और अपना पूरा जो है तन मन धन लगा करके समझ लीजिए एक हिसाब से वर्क कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक चार चार पाँच पाँच सात सात महीने हो गए हैं, कोई सैलरी इनको नहीं मिली है, किसी किसी को तो आईडी कार्ड भी नहीं मिला है। तो <clears throat> सही बात है कि थोड़ा वर्क लूज हो रहा है, लेकिन अगर कोई अधिकारी देखता है तो मैं इस अपने वीडियो के माध्यम से उसको ये कहना चाहूँगा कि इन भाइयों के लिए ज़रूर कुछ करे और <clears throat> ताकि इनका जो है कुछ कल्याण हो सके, इनका जीवन यापन हो सके। बस इतना ही मैं कहना चाहूँगा। मैं हूँ अमेठी उत्तर प्रदेश से अंकुर तिवारी और आप देख रहे थे यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग।
दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में किसी।
ऐसे ही मुद्दे और टॉपिक के साथ जो अनदेखा हो रहा है मैं उसे ही दिखाने की कोशिश करता हूं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से, जिनके ऊपर जो है कोई ध्यान नहीं देता, मैं उसी मुद्दों को उठाने की बात करता हूं ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखें और बात को समझें। अगर मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो दोस्तों एक लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वैक्सीनेटर सहायक और भी लोगों के साथ जो है शेयर कीजिएगा ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये चीज़ समझ में आए और अपना ध्यान रख सकें। बस इतना ही कहना चाहूँगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे।